मैं आपका अपना दोस्क्विंद्र सके राजिस्तान फ्रॉम हनमानगर्ड जैसा कि आप जान आप लोग जानते होगी मैंने जो यह चैनल बनाया इसमें ब्लोग मेरे आज पास की जो भी इस्ट्री से लेटेड़ी चीजें हैं या सब पुरानी सभ्यताएं हैं या जो भी ची देख रहे हैं यह देखिया आप यह गगर नदी काफी बड़ी नदी यह और वर्तमान में यह सिर्फ बरसाती या मौसमी नदी के नाम से जानी जाती है क्योंकि या पानी की कमी के कारण ने इस यह नदी अब लूग तो हो चकी है लेकिन जब भी बरसात का मौसम होता है या प्रतेक बरस में कुछ समय के लिए महिना भी इस दिन के लिए आती है और जैसे की जानते है इसकी शुरुआत यह नदी हिमाले की सिवालिक पाडियों से निकलती है और हिमाले की सिवालिक पाडियों से निकलती हुई पंजाब हर्याना से होती हुई हनमानगड में एंट्र गाल या यह पहांसे यह बैठी हुई हनमानगडू रंगमेशल से होतीुई यह पाकिस्तां में एट्रिक कर जाती लेकिन पाकिस्तान में हर नहीं जाती हैleader by freshSpast का पानी जाधा होता है तो यह पाकिश्तान में पहुंच जाती है और की दिखादी तो देख सकते हैं आप कितना मतलब की विशाल पानी का छेतर है इस नदी में कितना बड़ा काफी ज़्यादा चोड़ी है का और काफी गहरी है 15 से 20 फूट गहरी है और जैसा कि माना जाता है कि जब भी ये नदी आती है इसमें मतलब की दो यह झाते है तो गह्राही का पता नहीं होता पानी का तो वोग इसमें फस्थ जाते है और प्राचिन जमाने वी शरस्पति के नाम से जाना जाती थी अधूर ब्रतमान में इसको नाली के नाम से जाना जाता है कुछ इसकी साहएक नदिया भी है गागरा गंडग छप्रादी नदियां इसकी साइक नदियां है पर वह भी अब फिलाल लुप्तों पर साथी बर्साथ के टैम में इस नदी में पानी लाने में साइता करती हैं और आपको आगे भी दिखाता हूं मैं कितनी बड़ी नदी है और जैसा कि जानते हैं इसे जब भी राजिस्थान में एंट्री करती है तो एक लिएजिए बात है सब्सक्राइब और एक और नि Schlussed 的 शविए और इन्टरेस्टिंग बात है है जो हनमानगड जक्सन उसका तल कंग सथ नadी के तल से नीचे श्हुट चलो आईए दोस्तों और दिखाता हूं आपको इस नदी के बारे में तो प्लीज दोस्तों लाइक करना सब्सक्राइब करना आपके अपने दोस्त की वीडियो को और आपके अपने चैनल को और दिखा देखिया आप कितनी भेहानक नजर आ रही है यह नदी इतना पानी इस नदी के अंदर की आम इंसान एक बार देखे इसको देखे तो थोड़ा सा घबरा भी जाएगा कि बहुत ज़्यादा पानी है मतलब कि लाल पानी इसमें इस पानी का लाल होने का कमेन कारण यह है कि हिमाली की शिपाली पाड़ियों से जब यहां कच्छे पाड़ है तो वह कच्छे पाड़ों की मिटी है ना वह पानी के साथ भैकर आती है और इसके आसपास के छेत्रों को बना देती है इस नदी के आसपास का छेत्र अलगबग 30-40 किलो मेटर दोनों तरफ यानि कुल मिला के देखें तो 80-60 क मिलोमीटर का जो एरिया है ना वह बुल्कुल लाल मीटी का उपजाव हुए और नीचे भी पानी मीटा है इसके कारण इसके आसपास देखा जाए तो धान की धान की पैदावार अच्छी खासी हो रही है मत्रे इस नदी के कारण इतना मतले कि उपजाव चेतर बना हुआ ह पर बरतमान में माना जाता है कि यह नदी लूप तो उपर से लूप तो हो चुकिया और जमीन के नीचे अभी भी बह रही है क्योंकि जब चूरु शिकरादी में जब इस नदी में खुदाई की गई थी तो बाब भी मतलब कि कुछ हैं मीठा पानी निकला था नीचे से और मायन महावारत में भी इस नदी का जीकर किया गया था पर अच्छे रखाब और देखबाल के कारण यह नदी लूप तो हो चुकी है और अब सिरफ बरसाती मौसमी नदी बनकर रहे गई है और काफी फाइदा लाद पोचाती अभी भी लोगों को क्योंकि आस पास के जो लो अच्छी होती है और इसमें जो मिट्टी आती है पानी के साथ वह हुह स्टियाबं मिन्रल रही है तो वो काफी संक्याव अपनी रोजगार अपनी परिवार का पालन पोशन करते हैं उन मचलियों को पगड़ का बाजार में बेशते हैं उनका घर भी अच्छे से चल जाता अभी भी कहा जाए तो यह आज ही का एक साधन है गरी परिवार के लिए मिडल क्लास लोक्रास के लोगों के लिए देख सकते हैं आप लों यह जो आप जो अपर यह विए ग्रीज देख रहे हैं आप यह व्रीज टाउन और जक्षन को दोनों को कनेक्ट करता है यह आपस में इस प्रिज़े गरीज है दूस तरफ और इस से अगे तरफ है एक रेल वे लाइन का ब्रीज महाराजा भाटी ने यह दुर्ग दो सटासी इसमें में बनवाया था जब से लेकर जब यह नदी आप तो यह नदी सिर्फ काफी मतलब की साथ सो मीटर के लगवक देखा जाए तो 130-400 मीटर के दायरे में सेमेक कर रहे गही है पहले यह पानी मतलब की सरफ जक्सं की तरफ में एक बाहां थार वर प्यृूरा दूर्ब के बिल्कुल तरच में पानी होके निकलता था पूरा एरिया मतलब की पाने कुला चलता था पर यह अज़ी को जगे की अडिया कारण कर दिया गया है काभी अभी भी पानी अच्छी मत्रा में चलता है बर्षाथ के टाइम में वैसे नहीं तो और इस नजी की किनारे काली छाहेल और भी मतलब एसका मिलें पुरानी संभ्यता हैं जिस में मतलब कि जहां प्रसप्टी नदी के लारी विक्षित तो यह पता जितनी पुरानी सब्यता ही थी वह किसी नदी पानी के श्रोत के आज पास ही बिक्सित होती थी क्योंकि पानी नहीं लाइफ लाइन है वारी तो आसा करता हूं आपको मेरे दुआरा पताई कि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए मेरे इस चैनल को और बने रही है ऐसी इंट्रेस्टिंग एमेजिंग वीडियोज देखने के लिए जाय हिन जाय भारत